तो हेलो दोस्तों, आज के इस Video में हम लोग बात करने वाले हैं कि ISM Dhanbad की तरफ से जो वैकेंसी निकल कर आ रही है Consultant के पद पर, तो उसी से रिलेटेड हम आपको पूरी जानकारी देंगे। अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की Video जो है आपको हर रोज़ मिला करेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ISM Dhanbad की तरफ से जो वैकेंसी निकल कर आ रही है Consultant के पद पर, तो जिसमें सैलरी की बात करें तो चालीस हज़ार मिलने वाली है। तो नीचे चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, लास्ट डेट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो Video के अंत तक बने रहिए। यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले जो है किसी भी डिग्री की आवश्यकता है, यानी कि अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं तो इस पद के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और पोस्ट की बात करें तो इसमें जो है एक पद निकल कर आ रही है जो कि सलाहकार के पद पर। और सैलरी की बात करें तो चालीस हज़ार रुपया पर मंथ मिलने वाला है आपको। और एक्सपीरियंस जो है पाँच से दस साल का मांगा गया है। साथ में बात करें कि जॉब लोकेशन का, तो झारखंड में ही आपको मिलने वाली है, यानी कि झारखंड के धनबाद में आपको जॉब मिलेगी। और लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पे जो है उनतीस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस रखा गया है, यानी कि उनतीस November 2019 तक जो है आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो अदर क्वालिफिकेशन डिटेल्स की बात करें तो यहाँ पे जो है पोस्ट जो है Consultant के पद पर निकल कर आ रही है, पोजीशन यानी कि कितने पद हैं, एक पद निकल कर आ रही है। तो एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे जो है आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए अगर आप इस पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। और आपको जो है यहाँ पे पर मंथ जो है चालीस हज़ार रुपया मिलने वाली है। अधिकतम एज लिमिट की बात करें तो सत्तर ईयर होगा, यानी कि अगर आपका सेवेंटी ईयर से कम है तो आप इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एड्रेस की बात करें जहाँ पे आपको जॉब मिलेगी, the Indian academic Indian Institute of Technology यानी कि Indian School of Mines Dhanbad Dhanbad eight two six double zero four Jharkhand से ये वैकेंसी निकल कर आ रही है। सिलेक्शन प्रोसीड्योर की बात करें तो selection will be based either written exam and interview. या सबसे पहले जो है एग्ज़ाम होगा, उसके बाद जो है इंटरव्यू लिया जाएगा आपका, अगर आप एग्ज़ाम में क्वालिफाई करते हैं। How to apply यानी कि किस तरह से आपको अप्लाई करना है, तो अप्लाई जो है आपको ऑनलाइन आवेदन करना है ISM Dhanbad की ऑफिशियल वेबसाइट पर, और जो है आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। तो बात करें कि यहाँ पे जो अगर आप इस पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो टोटल वैकेंसीज की बात कर लें हम लोग तो एक वैकेंसी आई हुई है। तो यही था अपडेट आप सभी के लिए। अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले इसी तरह की Video जो है आपको सबसे पहले मिलेगी। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।